दूस्तो इस वोडियो में जानेंगे कि ICAC बैंक का एकाउंट नमबर क्या से पता करें दूस्तो अगर आपका भी बैंक एकाउंट ICAC बैंक में है और अगर आप अपना ICAC बैंक का एकाउंट नमबर भूल गए है तो अगर आप भी अपना ICC बैंग का एकांट नमबर पता करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा इस वीडियो को लाइक कीजिए, सेर कीजिएगा चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तो ICC बैंग का एकांट नमबर पता करने के लिए यहाँ पर हम Paytm एप का हेल्फ लेने वाले हैं सबसे पहले आपकी मुबाइल में Paytm एप होना चाहिए अगर आपकी मुबाइल में Paytm नहीं है तो इसको डाउनलूड कर लिजिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उसकी बाद आपको क्या करना है Paytm एपको आपेंड कर लेना है और यहाँ पर दूस्तो आपका जो एक Paytm में UPI बना होना चाहिए बैंक एकांट एड होना चाहिए अगर नहीं है तो दूस्तो आपको क्या करना है Paytm UPI का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जिसे आप उस लिंक के उपर क्लिक करेंगे उसकी बाद दूस्तो यहाँ पर आपकी पास बैंक एकांट एड करने का आप्शन मिल जाएगा तो यहाँ पर दूस्तो आपको जो है ICIC BANK को डून लेना है जिसे आपर देख सकते है ICIC BANK के यहाँ पर सूख कर रहा है अगर यहाँ पर नहीं आ रहा है तो दूस्तो यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते है ICIC BANK जिसे आप लिखेंगे उसकी बाद आ जाएगा तो simple सा आपको क्या करना है इसे select कर लिना है जिसे आप select करेंगे तो दूस्तों यहाँ पर देख सके कुछी तरह से आपका जोए paytm में bank account एड हो जाएगा अब दूस्तों आपको क्या करना है बैक करने के बाद दूस्तों आपको क्या करना है देख सकते हैं एक option मिलेगा balance and risky का इसकी पर click करेंगे उसकी बाद यहाँ पर आपका ICC bank so करेगा तो simple सा आपको क्या करना है ICC bank जो लिखा है इसकी पर click करेंगे उसकी बाद यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तो आपका account number 100 करेगा आपको अपना IFSC code भी देखना है ICC bank का दोस्तो यहाँ पर देख सकते हैं bank account details लिखा है इसकी पर click करके भी यहाँ पर देख सकते हैं आपका ICC bank का account number क्या है IFSC code क्या है branch name क्या है सब कुछ यहाँ पर check कर सकते हैं तो गर आप अपना ISIS bank का account number भूल चुके हैं तो इस तरह से आप पता कर सकते हैं विडियो को like कीजिए share कीजिएगा चैनल को subscribe जिरूप कर लिजिएगा विडियो देखने के लिए आप सबी का बहुत बहुत धन्यवाद